सबस्पहले फाइल को कर लेंगे अपना सेफ कर लेते हैं आज हम पढ़ेंगे टेबल , table.html मुतलब यह मैं टेबल बनाते थे इन बैसे हम यहां पर भी टेबल बनाना सीखेंगे तो टेबल बनाने मैं इस पहले मैं आपको concept समझा देता हूँ word open हो जाए तो देखो MS word में हम table बनाते थे कैसे बनाते थे बताओ insert में जाते थे table और यहां से इस प्रकार हम table बन लेती है यह तो बनता होगा आपसे है ना आप यहां किसनी चीज़े आपको देखने के मिल रहे है जियान से देखो क्या क्या देखने मिल रहे है एक तो आपको row देखने मिल रही है तो रो का मतलब होता ready line ठीक है और एक आपको column देखने मिल रहा है जो खड़ी line होती है हलाग कि उसको column ही बूलेंगे पर्टिकुलर एक डिबा देखने मिल रहा है यह एक cell बोलते हैं, क्या बोलते हैं, लिखते कहा है अपन। कि row और column के अंदर लिखते हैं नहीं मैंने चीज cell है अगर cell नहीं रहता तो row कॉलम कैसे बनेगा ठीक है तो आपको लिखना cell के अंदर है जैसे मानलो अपन serial number लिख देते हैं name लिख देते हैं और address लिख देते हैं उसके बाद यहा Ass loves तू थ्री इस प्रकार से जो भी हमको देना है यहां मान लो अपने कोई भी एक नाम दे दिये यहां पर दूसरा दे दिये यहां पर अपन ने दिये ठीक है अब मुझे बताओ यह heading अलग से दिखती के फिर यह से common दिखती सब के ज़ग अलग दिखती है तो इसको क्या करेंगे अपन थोड़ा सा बोल्ड बगेरा करेंगे ना बोल्ड करेंगे या जैसे भी साइज आप बढ़ा सकते हैं ठीक इसका color बदलना तो भो भी हम कर सकते थे नहीं कर सकते थे देखो यहां से आपका यह था सेटिंग में आप light देना चाहत से light भी दे सकते हैं समझ गए तो यह था हमारा MS Word का टेबल यहां कितनी चीजे देखने मिली इस complete चीज को हम बोल देते हैं टेबल टेबल के अंधर row भी रहती है क्या रहती है उसके अंधर column भी रहते है ठीक है और दोनों से मिलके क्या बनता है cell तो हम simple ऐसा बोलें तो टेबल row नहीं बोल सकते हैं टेबल की row बोल सकते हैं और column गोर को क्या बोल सकते हैं बलको क्शा कर दोलों को को टेवल डाटा तो टेवल रो को सौट में क्या लिखेंगे जैसे ओडर्ड लिस्ट हमने पढ़े थे तो ओडर्ड लिस्ट को क्या बोलते है तो एल्ड बोलते थे ऐसे टेवल रो को क्या बोल देंगे टी आर ना और टेवल डाटा को सौट में क्या बोल देंगे टी डी एक और चीज आती है, table row तो आती है, जिसमें हम table heading भी लिखते हैं, नहीं लिखते हैं, table heading लिखी कि नहीं, देखो है, serial number, name address क्या है, table heading है, तो table heading को sort में क्या बोलेंगे, th बोलेंगे, तो आपको कितनी चीजे ध्यान रखना, table बनाना उसको याद रखने क्या जरूवत है इने, प 123 है, चिंदवाड़ा, ऐसे लिखना है, तो आपको क्या देना है, td, क्या ts देऊगे, td है न, तो चलो, अभी चलते हैं, कहां पर हमारे, text editor में, text editor हमारा देखने मिल रहा है, इसको हमने save कर दी है, table.html से, ठीक है, जैसे हम हर दिन करते हैं, तो हम एक normal एक back page लेखा जाते structure, structure आपको बनाना ही हितना, उसके बाद यहाँ क्या लिखते हैं, आप, HTML table लिख दो, ठीक है, मतलब heading में क्या आएगा, HTML table, आप यहाँ ध्यान दो, हमको एक table बनाना है, तो table बनाना सबसे उपर बताओ, मुझे यहाँ पर, नीचे लाओ, और यहाँ heading नहीं लिखते हैं, student details लिखते ही नहीं लिखते हैं, तो ऐसा मान लोग हम उसमें heading में लिख सकते हैं, ऐसे center में जो भी करना है, तो हमको क्या कर लेते हैं, student details, जो भी class वगएरा, जो भी आपको दर्थाना, वो आप ले सकते हैं, next क्या ले रहा है अपन, table, table ले रहा है, table बंद कर दिया है, उनने लिखेंगे, टी आर लिखेंगे, तो ऐसे लिखेंगे, अपन ने टी आर और टी आर close भी हो गया, अब टी आर के अंदर हमको देखो, ये complete आपकी टी आर है, ये दिख रहे हैं आपको, अब यहां आपको तीन चीजे लेना, कुन कुन सी, serial number, name, और एक address, तो यहां तीन है, ये देखो, heading ही है, और ये क्या है, नीचे वाला, data है, तो नीचे वाला जब देंगे, data लिखेंगे, अभी हमको पहली row बना रहे, ये देखो, पहली row है, इसके उपर कोई row जोडते, तो उसको अलग देते, पर अभी हम पहली row बना रहे, तो पहली row को अपन क्या है कैसे देंगे ऑपने kis के लिए कि山 apart टीज फ्रेव से किलोज करो और इस प्रकार प्रकार से अपने serial number लिखे और क्वाकरद उसे लीलिये अपने किसके लिए सीरियल लंबर के लिए नेक्स्ट किसके लिए लिए नेम ऐसे 5 कोड़ या तो 5 ले दूसरी लिख देना इसको space हटा दो यहां क्या लिखेंगे address उसके बाद th बंद हो गया tr भी बंद हो गया tr बंद क्यों हूँ अब बताओ मुझे यहां से line close हो गई कि नहीं end हो गई अब next new line कहां सुरू हो रही है one से और one क्या है table heading है कि data है data है तो चलो वापस चलते कहां पर tr के बाद next tr शुरू होगी हर एक रो को आप tr से ही शुरू करोगे ध्यान देने चीज़ है ना अब अपने को 3 heading लिए थे 3 heading के लिए data लेना पड़ेगा कौन सा data लोगे बताओ 123 लोगे या one मोहित कुमार शिंद्वाडा लोगे क्या लोगे बताओ 123 ऐसा मतलब अपने तीन ली एक नहीं serial number name address पर यहां अपन data लेंगे जैसे मानलो हम TD से data ले लेते हैं तो TD से data ले लेते हैं one लेंगे पहले ठीक है दूसरी TD में क्या देंगे name देंगे name मतलब क्या मोहित कुमार कि फिर 123 सांत में लिख दे नई name लिखेंगे name में क्या जाएगा अपनलो अपन ने दे दिए मोहित कुमार और TD को क्या कर दिए close इसको और थोड़ा सा बढ़ा कर लेते फिर से क्या लेंगे अपन एक और TD और क्या लेना है address address लिखना नहीं सिर्फ address लिख दो ठीक है अब अपने को next बेक्ती का और लिखना है तो क्या लेंगे बताओ ज़रा TD टू ने लेना है TR बंद हो गया मतलब ये देखो आपका छिंदवड़ा यहां तक था तो ये close अब next new line शुरू होगी कहने कि new row शुरू होगी तो new row शुरू होगी फिर से क्या लेंगे TR ऐसे repeat करना आपको बार बार अभी repeat करना है तो मैं इसको simple इतना वापस लेखा जाता हूँ और यहां बं की जगह क्या कर देते 2 और यहां जो नाम है वो बदल दो और दूसरे व्यक्तिक नाम भी क्या है चिन वाड़ा फिर से क्या लेंगे अपन TR और next फिर से क्या कर दो बं की जगह है 3 कर दो और यहां कर दो दूसरे का नाम बदल दो मान लो अपन ने अंकी देदी अब और जोड़ना तो क्या करोगे आप फिर TR लोगे टीडी टीडी ऐसे जोड़ते जाओ जितने रिकॉर्ड चाहिए है जैसे नीचे चाहिए आपको 10, 12, 20, 50 तो आप ऐसे ही यहां पर क्या कर सकते हो बढ़ा सकते हो समझ गए चलो अब इसको simple क्या करेंगे अपन save करेंगे चलो save करो file menu में जाओ save करो run कराने के लिए बताएं मैंने यही से right click करके हो जाता यहां पर और नहीं तो आप minimize करो और आपका एक folder बना मिलेगा देखो practice नाम से दिख रहा यह दिख रहा है इसमें जाओ और यहां पर देखो table बना मिला क्या इस पर आप simple क्या करो double click double click करोगे और इसको भी एक तरफ open कर लो इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं अपन देखो ज़रे table बन कर मिला कि नहीं record तो आगया होगा पर table type की feeling नहीं आती होगी आपको आ रही क्या table दिख रहा है वो मतलब border गायव हो गई है इसको border लाना जरूरी border मतलब सभी की बीच में separation line देखना चाहिए तो उसके लिए हम यहाँ देखो हमारे पास मैं सिफ table लिखने से तो table बन जा रहा है पर border नहीं आ रही तो इसका एक attribute होता है जिसको हम बोल देते हैं border अब border कितनी देना जामान लो फाइब पिक्सल दे सकते हैं अच्छी ज्यादा मोटी लाना तो 20 दे तो 50 दे तो पर ज्यादा मोटी लाकर क्या करोगे आप नहीं ना इसको save करें और जाकर यहाँ देखो आगे border देखो आटमेटिक ले लिए उन्हें आउटसाइड अलग दे दिया है मतलब 3D टाइप की और अंदर जो है जैसे आप लिखते हैं और यहाँ आकर क्या कर दो अब यह अटक गया इधा तो देखो एक साथी किदर छोड़ दी और यह किदर आ गया तो उसको भी दाना पड़ेगा क्या करोगे देखो यहाँ एच बन अलग से लिखी है तो एच बन में भी अब आपको पता चल गया है क कि इस ही आलाइन से क्या होता है सेंटर लेट जस्टीफाई तो इस आलाइन को यहाँ निलिख सकते हैं महण लोग एक प시고 टाइपिंग करना एठी के दूसरे कशन सकती अ hammas比較加 सकते हो यहाँ पर क्या कर दो सेंटर अब देखो जाए रूग गया अब इसको में च्छोटा कर यह सेंटर में सो हो गया अब और क्या का काम हो सकता बताओ जारा इसमें यह जो student detail लिखी है इसी table में नहीं आ सकती जैसे यहां दिखाता हूं मैं यहां देखो अभी हमारे पास में क्या लिखा है heading heading की उपर भी जो data है वो इसी अंदर लिखा जा सकता है कैसे आपको पता है हम insert में जाते हैं insert में न जाकर आप layout में जा और देखो insert above मतलब एक blank row उपर insert हो गई है इन तीनों को हम क्या कर देते है merge और जो student data है student detail है जो भी वो इसी के अंदर लिख देते हैं लिखते हैं लिख सकते ना इसको भी क्या कर देते हैं अपन बड़ा कर देते जैसे भी आपको क्या लिखे है student detail तो क्या हम यहां नहीं कर सकते हैं हमारे जो web page है उसमें मतलब student detail उपर लिखा हो भी इसके अंदर ही लिखना चाहरा है तो क्या करेंगे यह टीर है ना अपन उपर एक और टीर लिया लिया है कहां पर MS Word में तो इसमें भी क्या लाइंगे ऊपर एक टीर ला student details यह वाला उपर वाला हटा देते आप जो heading लिये थे इसको हटा दे क्योंकि उसकी कोई जरूवत नहीं है अपने तंदर ही लिख दी है इसको save करो sim और run करो यह देखो आ तो गया है पर पर दिक्कत क्या हुई है हां मतलब left में नहीं आया है उसको अपने बताए नहीं है क कहां कहां आना है जिसमान लोग किसी मत बताओ कि कहां कहां तुम बैठ सकते हैं वो अपनी जगा हम चुप चुप बैठ जाएगा पर उसको बोल देख पूरी बस तेरी है पसर पसर बैठेगा तो ऐसे इसको अपने बताए नहीं है इसको लगता है कि एक seat bus मेरी है मतलब single column उसको बताओ कि तीनो column तुम्हारे है तब वो आएगा पूरे उसमें तो बताना पड़ेगा तो कितने column है बताओ एक दो तीन तो उस अकेले को अपने को बोलना पड़ेगा कि भाई तुम्हार लिए तीनो column है तो यह column है column को जोडने के लिए call span करते हैं क्या करते हैं call span जै तो किसको जोड रहे? column को जोड रहे कि row को जोड रहे? बताओ यह क्या है? column है ना? और आड़ी बाली क्या है? row तो अभी तो column को जोड रहे ना? column को sort में call बोल देते हैं और span मतलब जोड ना? तो call span वहाँ पर हमको attribute लगाना पड़ेगा कहाँ पर लगाना पड़ेगा यह th में th के just side हम लिखेंगे call span कितने column को span करेगा वो तो यहाँ दे दो क्या? तीन अब तीन इसलिए दे दिए क्योंकि उसके बाद हमको कोई heading देना नहीं है तो अकेला है न देखो इस TR के अंदर देखो TR शुरू हुआ और TR close हुआ उसके अंदर separate एक ही है और एक ही को हमने बोल दिक तुम्हार लिए तीनों column है बोल दिए आप करो क्या save simple save करे और यह यहां जाकर क्या करो देखो जरा अगया align center क्यों आया align center इसलिए आया कि अपने center alignment दे चुके थे ठीक है separate separate color करना भी दिखाऊंगा भी अब कभी कभी देखो अपने क्या करे अभी call span करे कि रो span करे बताओ क्या करे है call span करे आप ऐसा भी तो समझ सकते ने कि मुहित कुमार और मुकेस कुमार दोनों का roll number एक ही हो सकता है या दोनों का mobile number एक ही हो सकता है उधारन के लिए होता तो नहीं है पर हम चाहते एक ही number के दो student हो हो सकता है कि ने हो सकता ना तो एक number बस provide करेंगे इन दोनों को इसको बलत इन की मालों तीनों की class एक हो सकती है हो सकती है तो यहां हम कर देते हैं देखो टी एच जो टी एच लिए ना टी एच के उपर हम एक और टी एच ले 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 ते क्या ले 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 तो टी एच में हम देते हैं क्या यहां पर टी एच को कर दो close save करो देखो जा रहा देखो यहां सैपरेट क्लास को कुछ देना चाहते हैं तो यहां आएंगे और यहां देखो अपाण TD लेंगे क्या लेंगे TD और TD हम देदेते हैं कुन सी क्लास के माने लोगो सभी बच्चे किस क्लास के है PGDCA ठीक है? अब हम save करते हैं और refresh करके देखे देखो अभी उर्ट पटांग हुआ कुछ ना कुछ है ना, भगा दियान उन्हें, हम चाहते हैं कि PGDCA तीनों में आ जाए, किस में आए, तीनों में, तो इस PGDCA को क्या बोल रहा है, देखो कितनी रो है, कितनी रो है PGDCA एक पास, एक तो खुद की है, एक two number की वाएगी, और एक three की वाएगी, कितनी रो हाजाएगी, तीन, तो त थे, अब यहाँ आपने को कोई देना जरूरी कि PGDCA नहीं, क्योंकि उसको बता दिए, कि देखो PGDCA तीन करें हैं, तो पहली रो में इसको भी कर देगा, दूसरी में इसको भी कर देगा, सेफ करें, देखो मतलब यहाँ पर हमने पहले बाले में ही उसको बता दी कि जो PGDC हमने लिखे वो तीन रो तक चलेगा अब आप बोलो कि चौहती रो लेंगे थिर चौहती रो ले ले लेते चलो लेकर देखते हैं यहाँ पर हम जो है यह देखो यह तीन तक लिए ना चौहती रो ऐसे कॉपी करके रख लेते हैं आपन क्या नंबर आ जाएगे स्टूडेंट का चार यहाँ कर दो जो भी हमको लिखना है जिसे हम लिख देते हैं यहाँ पर यह लिखे और आप जाकर रिफ्रेस करके देखो देखो फिर दिक्कत हो गई हो गई नहीं हो गई तो आप PGD से फिर क्या बताना पड़ेगा हाँ तो चार ले लो है ना तो तीन की जाकर क्या कर दो चार देखो तो जितनी रो इस पैन करना हो सकता इन दोनों के स्पैन करके आप एक ही रोल नंबर देना चाहते हैं तो इन दोनों के स्पैन कर देना कहां पर करोगे इस TD के अंदर और यहां पर यह 2 हटेगा कि नहीं हट जाएगे क्योंकि जब एक ही नंबर दे रहा है तो दूसरी में क्यों देंगे समझ गए ठीक है स्पैन करना अब हम देखते हैं कि जो टेबल है टेबल के अंदर थोड़ा सा आपको जग है थोड़ा सा क्या दिख रहा है छिपका छिपका दिख रहा है सारा मेटर तो हम चाहते हैं दूर करें तो दूर करने के लिए हम इसको थोड़ा सा क्या कर लेते हैं आपको यहां टेबल के अंदर हम चलते हैं और होती है सैल पेडिंग देखो दो चीट निच्ट दिख रही है सैल स्पेशिग का मतलग हो जाता है जैसे मानलो एक वैक्टी की दूसरे वैक्टी से दूरी एक उसको बहुत देते हैं या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं कि एक कमरे की दूसरे कमरे से दूरी क्या बोल देते हैं cell spacing तो कितनी spacing होना चाहिए मान लो यहाँ पर अपने दे दिये 10 pixel ठीक है और जाकर देखो जा रहा देखो एक cell की दूसरे cell से दूरी को बोल देते हैं cell spacing पर यहाँ आपको एक चीज और समझ में आती होगी कि मुकेश कुमार अंकित लिखा है वो बॉर्डर से जस्ट किनारे पर लिखा हम चाहते एक अंदर भी जैसे मान लो आप एक कमरे से दूसरे कमरे के दूरी इतने धारित कर दी आप भी बैठे कमरे में सब्सक्राइब आप दीवार से कितनी दूरी पर बैठे हो थोड़ी दूर है कि निस तो दिवार से अपनी दूरी को बोल में सेल-पेडिंग क्या बोल में देखो यहाँ पर आप भी जाएगा देखो लिखाज सेल-पेडिंग मतला अंदर से दूरी पता चल रहा पूर दिवार से साटे साटे बैठे हैं तो ऐसे में दिक्कत होगी तो आप इसमें भी क्या कर दो 10 पिक्सल आप 10 पिक्सल करोगे देखना जा रहा टेबल और बड़ा हो गया है यह देखो यहाँ दूरी हुई कि ने दोनों के बीच में हो गई तो सेल पेडिंग किसे बोल रहा है अपान सेल के अंधा टेक्स्ट की बॉर्डर से दूरी और एक सेल की दूसरे सेल से दूरी सेल इस पेसिंग समझ गया अलाइन मतला समझ गया सेंटर लेब जस्टिफाई और बॉर्डर भी आप समझ गया एक दो चीज और होती है इसमें जो आपको ज़्यादा लोडने लेना है आप सीधे यहां से बिट्ट दे सकते है बिट्ट क्यों देना है भाई जब कभी टेबल के अपने बिट्ट निर्धारी तकनना जैसे मानलो आपको 600 पिक्सल देना है ठीक है तो 600 पिक्सल देंगे तो सिब 600 पिक्सल आज आएगा देखो टेबल यह देखो चोड़ाई आगे 600 पर हम बिट्ट क्यों नहीं दे रहे थे बताव ज़रा अगर मानलो बिट्ट नहीं देते हैं तो क्या होगा दिक्कत बताव बिट्ट ने देने क्या दिक्कत हो रही कोई दिक्कत नहीं हो रही है क्योंकि जितना मेटर होतना आट्रमेटिक उनने ले लिया मतलब आप यहां चिन्दवाला की जगे और कुछ एड्रेस लिखते हो लंबा सा तो फेलेगा कि निगी खुद बह खुद खैल जाएगा तो बिट्ट देने करका सकता है क्या नइफन पर फियर मे आइडिया के लिए दे देते है इसके attributes क्या होते हैं बिट्ट भी होता है तो बिट्ट में हम चलते और यहां पर क्या देते हैं मानलो हम दे देते हैं 500 पिक्सल जादा नहीं देना है एक लिमिटेड में दे दिया करो ठीक है यहां जाकर देखो ठीक है थाड़े 400 भी दे सकते थे फिर भी फिक्सा जाता कोई दिक्कत है नहीं यहां एक और हमने लिए हैं तो देखो यह विचारा जबकि हमने इसको क्या बताए थे इसको बोले थे मात्र तीन कॉलम को ही स्पैन करना है तो हम तीन की जगे क्या कर देंगे चार कर देंगे देखो अब जड़ा तो इचीज आपको रियल टाइम पे एडिट करते बनना चाहिए पता चल रहा है रेडिमेट फॉर्मेट लिग द थोड़ी है अपने समझे कि कैसा कैसा बनाते तो हमको कॉल स्पैन करते बनना चाहिए रो स्पैन साथ में हाइड बिट बगएरा सारी चीज़े अकॉर्डिंग मतलब रन टाइम पे चेंज करते बनना चाहिए तब ही हम एक्जाम में बना सकते है ठीक है वो कुछ भी दे सकत दो टेवल आपको समझ में आया चलो टेवल में और कुछ काम करके देखते है अपन जैसे हर एक चीज का क्या होता है क्या हूता है क्या ऑ्र बॉडिग का था है क्या होगा ब降 अपन क्या होता है वह अपन क्या यह टे देते है लाइठ लाइड Táber यह दो ठीम सर champions अश्चरम अब आप चाहते हैं इस student का color अलगा है तो क्या करोगे student कहां लिखा बताओ जा रहा ठ में लिखा लिखा कि ने तो इसके अंदर आओ और इसका बीजी color क्या कर दो बीजी color इसका कर दो क्या करेंगे बताओ रेड कर दो चलो रेड स्मॉल में लिखेंगे तो भी काम करेगा कोई दिखतर ने separate ठीक है अब इसके font size बढ़ाना तो आपको अलग से बताने जरूवत तो है नहीं उसके font size बढ़ाना तो इस just सामने आपको font tag लगाना पड़ेगा कल हमने पड़े थे font tag लगाग size लिख दो size अपनी मर्जिस दे दो आप color बदल सकते जैसे एक ठो लगाग देखते हैं ज्या लो दिखेगा उसके size भी बढ़ा देते size क्या कर दे बता जा रहा 20 20 नहीं करते 15 pt करते हैं equal लगाए और अपन डबल कोट के अंदर के लिख देते 15 pt और यहां पर इसको बंद करो और font की जो मतलब काम करने की capacity है यहां से start होगी तो कहां तक end हो जाएगी detail के just बाद कि सभीम चलेगा नहीं सभीम नहीं चलना चाहिए दिक्कत हो जाएगी है ना तो यह अपनने करे save और यहां आकर refresh कर आग देखो देखो कर रखनी काम तो जो font वाला tag है वो आपको इधर use करना अपनी मर्जी से आप चाहिए font के प्रकार बदल सकते पर यह दो चीज तो बार-बार यूज होती है font color और यह font size font size आप 10 भी कर सकते हो जितनी आपकी capacity उतनी बढ़ा देना ऐसे इनके बीच में नहीं कर सकते आप heading का color बदलना है background color तो कर सकते हैं यहां bg color लिख देना तो यहां आपको कितनी चीज़े समझ में आई table बनाने के लिए table tag लिखते हैं और table को नीचे close भी करते हैं यह तो पहला concept है दूसरी चीज़ टेबल में जब भी row बनाना तो क्या लिखते हैं tr को close भी करते हैं अंदर हमको heading बनाना है या फिर मतलब simple data लिखना है तो उसके ल और किसके दौरा कराय जा रहा है वो भी आपको पता होना चाहिए यह की cell लिखे हमने और जो सब में क्या करेगा फिल कर देगा चार कॉलम में यहसी अपन ने row को span कराया है तो PGD से सभी row में आना चाहिए उसके लिए एक में लिख दिए तीनों में नहीं लिखेंगे क्यों कि यहां अल्रेडी क्या देदी है चार चार देदी मतलब इसको खुद को मिलाएगा फिर बाकि तीन होना चाहिए मानलो यहां अपन तीन देते तो क्या होता एक खुद होता और बाकि दो होते ठीक है तो यह समझ में आए कोड़ी